बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार्ट करते हैं guyton chapter 48 की पार्ट 3 की वीडियो को। पार्ट 2 की वीडियो के एंड में हमने ये बात डिस्कस की थी कि सोमेटोसेंसरी कॉर्टेक्स के अंदर 6 लेयर्स ऑफ न्यूरॉन्स पाई जाती हैं। ये सिर्फ सोमेटोसेंसरी कॉर्टेक्स के अंदर नहीं बल्कि तकरीबन सारे कॉर्टेक्स में 6 लेयर्स पाई जाती हैं। हर लेयर का अपना पर्टिकुलर फंक्शन है। जैसे मिसाल के तौर पर लेयर नंबर 4 जो होती है वो सेंसरी सिग्नल्स को रिसीव कर रही होती है। लेयर नंबर 5 के अंदर मेनली मोटर न्यूरॉन होते हैं जो कि मोटर सिग्नल्स भेजने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। सही बात। अब आप सोचोगे कि यार ये सोमेटोसेंसरी कॉर्टेक्स है, इसका असल काम तो सेंसेशन को रिसीव करना है ना, ठीक है, तो इसलिए सोमेटोसेंसरी कॉर्टेक्स की लेयर नंबर 4 ज़्यादा अच्छी डेवलप्ड होती है, लेयर नंबर 5 कम डेवलप्ड होगी, ठीक है। वेरी सिमिलरली जो प्राइमरी मोटर कॉर्टेक्स है इसका असल काम मोटर सिग्नल्स भेजना होता है, इसलिए प्राइमरी मोटर कॉर्टेक्स के अंदर लेयर नंबर 5 अच्छी डेवलप्ड होगी, लेयर नंबर 4 कम अच्छी डेवलप्ड होगी। लेकिन बहरहाल होती है छः की छः लेयर इधर भी हैं इधर भी हैं, दोनों जगह पे होती हैं। उसके अलावा फिर हम कहते हैं कि ये जो हमारा सोमेटोसेंसरी कॉर्टेक्स है इसकी जो लेयर होती हैं ये वर्टिकल कॉलम्स ऑफ न्यूरॉन्स में डिवाइड हुई हुई होती हैं। हर कॉलम में छः की छः लेयर्स आ रही होती हैं। हर कॉलम का पर्टिकुलर फंक्शन होता है, यानी कि बॉडी के किसी पर्टिकुलर रीजन से कोई पर्टिकुलर कॉलम इन्फॉर्मेशन को रिसीव कर रहा होगा, ठीक है। तो हर कॉलम किसी अलग अलग जगह से इन्फॉर्मेशन को रिसीव कर रहा है, हर कॉलम बॉडी के अलग अलग हिस्से को कंट्रोल कर रहा होता है। फिर उसके अलावा हमने मजीद कॉलम में डिटेल्स देखी थी। हमने कहा था कि ये अगर सोमेटोसेंसरी एरिया है हमारे पास, ये वाला, इस सोमेटोसेंसरी एरिया में जो एंटीरियर साइड पे कॉलम मौजूद हैं तो ये वाले कॉलम इस मोटर कॉर्टेक्स के काफ़ी करीब हैं। ये वाला आपके पास मोटर कॉर्टेक्स है ना, जिसको आप प्री सेंट्रल गायरस कहते हो, ठीक है। गायरस वगैरह सब बेसिकली क्या होते हैं, ये जो आपका ब्रेन होता है ना, इसमें एक ये होते हैं आपके पास ग्रूव, इनको हम सल्काई कहते हैं, और एक ये उभार होते हैं, इनको हम गायरस कहते हैं। सही है बात। इसको दरमियान को क्या कहते हैं, सेंट्रल सर्कस। सेंट्रल सर्कस से पीछे वाले इसको पता क्या कहते हैं, पोस्ट सेंट्रल गायरस। आगे वाले को पता क्या कहते हैं, प्री सेंट्रल गायरस। तो आप कह सकते हो कि जो सोमेटोसेंसरी एरिया 1 है ना, this is post central gyrus, और प्राइमरी मोटर कॉर्टेक्स जो होता है this is pre central gyrus. सही है की बात। तो ये वाली बातें वैसे नेट में भी होती हैं, आगे भी हम इसको डिस्कस करेंगे, यहाँ पे बहरहाल नहीं लिखी हुई थी, मैंने आपको बता दी। अच्छा, तो मैं ये बता रहा था कि यहाँ के जो वर्टिकल कॉलम्स होंगे वो वो वाली सेंसेशन रिसीव करेंगे जिन सेंसेशंस का मोटर एक्टिविटी से ताल्लुक है, यानी जिन सेंसेशंस के नतीजे में हमने फौरी तौर पर मोटर एक्टिविटी करवानी होती है उन सेंसेशन को ये वाले वर्टिकल कॉलम्स रिसीव करेंगे। वेरी सिमिलरली जो ये थोड़े पोस्टीरियर साइड में वर्टिकल कॉलम्स हैं, ये वर्टिकल कॉलम थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स चीज़ों को भी सेंस कर रहे होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर कोई चीज़ अगर मेरी उंगली में मूव की है तो इस मूवमेंट को रिकग्नाइज करेंगे। अब मूवमेंट थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, क्यों? ये एक एक वर्टिकल कॉलम का काम नहीं होता यार। यहाँ की इन्फॉर्मेशन को रिसीव करने के लिए कोई और वर्टिकल कॉलम होगा, यहाँ की इन्फॉर्मेशन के लिए कोई और वर्टिकल कॉलम होगा, यहाँ की इन्फॉर्मेशन के लिए कोई और वर्टिकल कॉलम होगा। और जब ये मैं अगर कोई चीज़ इस तरह से लेकर चलूँगा अपने हाथ पे, तो ये सारे आपस में मिल के फैसला करेंगे कि यार पहले ये चीज़ मुझे फील हुई है, फिर तुम्हें हुई है, फिर तुम्हें हुई है, अच्छा इसका मतलब है कोई चीज़ मूव कर रही है, तो थोड़ा बहुत इंटीग्रेट कर रहे हैं ना ये। तो सोमेटोसेंसरी एरिया 1 में जो थोड़े वर्टिकल कॉलम पीछे वाली साइड पे थोड़ा बहुत इंटीग्रेट करते हैं, क्यों? ये जो है ना somatosensory area, somatosensory association area, भाई साहब इसका काम है ही इंटीग्रेशन का, ये है ही इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस वगैरह करने के लिए। अभी अगले पेज पे हम ये देखेंगे किस तरह प्रोसेस वगैरह करता है। सही बात। फिलहाल हम सोमेटोसेंसरी एरिया 1 को देख लें तो वो डिस्कस करते हैं जी function of somatosensory area 1।
किसी भी जगह का अगर हमने फंक्शन स्टडी करने हो ना, दो तरीके हैं। एक तरीका यह है कि उस जगह को आप इलेक्ट्रिकली स्टिमुलेट करो, उसके इलेक्ट्रिकली स्टिमुलेट करने से बंदा जो भी फील करेगा हमें पता चल जाएगा। मिसाल के तौर पे मैं इस जगह को इलेक्ट्रिकली स्टिमुलेट करता हूँ, बंदा कहता है मुझे लगा हाथ पे कुछ गर्म चीज़ लगी है, हम कहते हैं हाँ इसका मतलब है ये वाला एरिया तब स्टिमुलेट होता है जब हाथ पे कोई गर्म चीज़ लगती है। समझ रहे हैं बात को? तो एक तो मैं ये जो इसकी ऑक्सीपिटल रीजन है, ऑक्सीपिटल लोब है, इसको मैं स्टिमुलेट करूँगा, ये बंदा कहेगा यार मुझे तो कुछ नज़र आ रहा है, मुझे कोई साया गुजरता ना फील हुआ है, तो मैं कहूँगा इसका मतलब है ये वाला रीजन विजुअल सिग्नल्स को रिसीव करता है। यहाँ पे मैं स्टिमुलेट करूँगा तो ये बंदा कहेगा कि यार ये कोई आवाज़ें कैसी आ रही हैं, मैं कहूँगा इसका मतलब ये वाला रीजन ऑडिटरी सिग्नल्स को रिसीव करता है। गुड हो गई बात। तो एक तो ये फार्मूला हो गया किसी भी जगह के फंक्शन को चेक करने के लिए। दूसरा फार्मूला ये होता है कि आप उस पोर्शन को रिमूव कर दो और देखो बंदे में क्या क्या खराबियाँ आ गई हैं, जो भी खराबियाँ आएंगी हमें फंक्शन पता चल जाएंगे। तो हम यहाँ पे यही काम कर रहे हैं, वो कह रहे हैं अगर सोमैटोसेंसरी एसोसिएशन एरिया को आप बायलेटरल एक्सीजन कर दो, यानी कि दोनों सेरेब्रल हेमिस्फीयर से सोमैटोसेंसरी सोमैटोसेंसरी एरिया को निकाल दो, तो क्या क्या मसले आते हैं। नंबर एक मसला ये आता है कि the person is unable to localise discretely, यानी कि वो किसी भी पेन को, किसी भी सेंसेशन को एग्जैक्ट लोकलाइज नहीं कर पाता कि ये उंगली के किस हिस्से पे लगी है। तो हमें ये बात पहले ही पता है कि टोपोग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन इसकी बहुत अच्छी होती है, इसीलिए सोमैटोसेंसरी एरिया लोकलाइजेशन में बड़ा अच्छा काम कर रहा था। अगर सोमैटोसेंसरी एरिया नहीं होगा तो हम एग्जैक्ट लोकलाइज नहीं कर पाएंगे। अलबत्ता सोमैटोसेंसरी एरिया टू है, थैलेमस है, दूसरी चीज़ें हैं, तो थोड़ा बहुत लोकलाइज तो कर लेंगे। बंदा ये तो कह देगा यार मेरे हाथ में दर्द हो रही है, लेकिन ये नहीं बता पाएगा हाथ में एग्जैक्टली किस जगह पर दर्द हो रही है। सही होगी बात। दूसरा, कितना प्रेशर है, प्रेशर ज़्यादा है, प्रेशर कम है, ये जो क्रिटिकल डिग्रीज हैं इनको भी नहीं जज कर सकेंगे। तो यानी कि ये जज करना भी सोमैटोसेंसरी एरिया का काम था। Very similarly weight of objects को जज नहीं कर सकेंगे, यानी कि वेट्स को जज करना भी सोमैटोसेंसरी एरिया वन का काम था। वेरी सिमिलरली किसी चीज़ की टेक्सचर वगैरह को जज नहीं कर सकेंगे, तो यानी कि ये वाली फाइन सेंसेशन भी इसी का काम था। फिर इसी तरह आपको अगर मैं कोई चीज़ पकड़ा दूँ, जैसे मिसाल के तौर पर ये कैंची है, तो मैं इसको आइडेंटिफाई करता हूँ इसके यार ये जो लूप है दरमियान से खाली है, ये स्मूथ है, ये मुझे मेटल लग रहा है, अच्छा ये सर, इसकी हर फाइन डिटेल को रिकॉग्नाइज करके मैं बताऊंगा कि ये एक सिजर्स है। सही होगी बात। तो यानी कि या मैं शेप बता सकूँगा कि यार ये ट्रायंगुलर शेप है, ये स्क्वायर शेप है, ये क्या है। तो जब सोमैटोसेंसरी एरिया वन रिमूव हो जाता है तो इंसान किसी चीज़ की प्रॉपर शेप वगैरह नहीं बता पाता, इसको हम नाम देते हैं एस्टेरोग्नोसिस। किसी भी चीज़ की प्रॉपर शेप आप आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हाथ लगा के, इसको एस्टेरोग्नोसिस कहेंगे। आंखें बंद करनी है, आँख खोल के तो खैर आप बता ही दोगे, तो आंखें बंद, आंखें खोल के भी पता नहीं चल रहा उसको, फिर एस्टेरोग्नोसिस हो तो अंधा कहेंगे। बहरहाल एस्टेरोग्नोसिस होता है कि आप सिर्फ हाथ लगा के किसी चीज़ की शेप ना बता सको। तो ये सारे आ गए सोमैटोसेंसरी एरिया वन के फंक्शंस। अलबत्ता सोमैटोसेंसरी एरिया रिमूव करने के बावजूद हमने देखा है कि पेन को इंसान फील कर पा रहा है, टेम्परेचर को फील कर पा रहा है। इसका मतलब है पेन और टेम्परेचर की सेंसेशन को और जगह पे रिसीव करती हैं और इनकी डिग्रीज भी आइडेंटिफाई हो जाती हैं दूसरी जगहों के हिसाब से, मतलब ब्रेन के दूसरे एरियाज डिग्रीज को भी आइडेंटिफाई कर लेते हैं। अलबत्ता लोकलाइज बहुत अच्छे से हम नहीं कर पाते, यानी कि पेन और टेम्परेचर को भी एग्जैक्ट लोकलाइज करने में सोमैटोसेंसरी एरिया वन का ही रोल था। तो यहाँ तक सोमैटोसेंसरी एरिया वन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास सोमैटोसेंसरी एसोसिएशन एरियाज। ये मैंने आपको बताया था, ये होता है हमारे पास एसोसिएशन एरिया।
ये ब्रॉडमैन नंबर, ब्रॉडमैन एरिया फाइव और सेवन है। बेसिकली पूरे सेरेब्रल कॉर्टेक्स को हम काफ़ी सारे ब्रॉडमैन एरियाज में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। वो आगे जाकर हम उसकी डिवीजन को पढ़ेंगे तो ताकि आसानी रहे ना। अब पूरा ब्रेन है, इतना मुश्किल होता है किसी भी पर्टिकुलर जगह को बताना। मैं कहता हूँ जी ब्रॉडमैन एरिया फाइव और सेवन, तो जिसको प-, पता है ना सही से, उसको पता होगा फाइव एरिया ये है, सेवन एरिया ये, इसका मतलब ब्रेन के इस एरिया की बात हो रही है। ब्रॉडमैन एरिया थ्री फोर फाइव या टू थ्री फोर, तो बंदे को पता चलेगा यार इस एरिया की बात हो रही है, ये एरिया टू है, ये थ्री है, फोर है। मिसाल दे रहा हूँ, सही हो गया ना बात। तो ये ब्रॉडमैन एरिया आगे जाके हम मोटर फिजियोलॉजी में डिस्कस करेंगे, इंशाल्लाह आपको याद भी हो जाएंगे, कोई टेंशन नहीं लेनी है आपने, बस घबराना नहीं है आपने। ऑल राइट जी, अब वो कहते हैं कि एरिया नंबर फाइव और सेवन में होते हैं आपके पास सोमैटोसेंसरी एसोसिएशन एरिया। इसके फंक्शन चेक करने के लिए हमने यहाँ पे इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन दी। मैंने कहा था ना चेक करने के दो फॉर्मूले होते हैं, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन दी। जब इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन दी तो बंदा कहता है यार मुझे लग रहा है मेरे हाथ पे कोई छुरी पड़ी हुई है। हम कहते हैं अच्छा, तो इसका मतलब है इस एरिया का काम है प्रॉपर रिकॉग्नाइज करना किसी ऑब्जेक्ट को। सिर्फ ये, ये, ये एरिया सिर्फ ये नहीं देखता कि कुछ टच हो रहा है नहीं हो रहा, ये प्रॉपर रिकॉग्नाइज भी कर लेता है कि ये कुछ कैंची है या ये मेरे लिए कोई ख़तरनाक चीज़ है या ये कुछ ठीक चीज़ है। तो ये वाला जो एरिया होता है ये प्रोसेसिंग ऑफ इंफॉर्मेशन में इन्वॉल्व है। एक तो ये सबूत हो गया कि हमने इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेट किया था तो बंदे ने ये कहा। एक और सबूत भी है, वो क्या, ये सोमैटोसेंसरी एसोसिएशन एरिया जो होता है ना, ये ना सिर्फ सोमैटोसेंसरी एरिया वन से सिग्नल्स को रिसीव करता है, ये सोमैटोसेंसरी एरिया ये थैलेमस से भी सिग्नल्स को रिसीव कर रहा होता है, ये ऑक्सीपिटल रीजन से भी सिग्नल्स को रिसीव कर रहा होता है, ये ऑडिटरी रीजन यानी टेम्पोरल लोब से भी सिग्नल्स को रिसीव कर रहा होता है। तो हम कहते हैं भाई जाहिर सी बात है ये सारी चीज़ों को मिक्स करके कोई मतलब निकालता होगा, इसलिए तो हर जगह से इन्फॉर्मेशन आ रही है। जिस तरह ये देखता भी है इंसान के ये कोई गाड़ी गुजर रही है, बड़ी स्पोर्टी सी है, साथ उसके कानों में आवाज़ भी आती है कि यार ये ऊँ करके गुजरी है, तो बंदा कहता है कि हाँ ये तो कोई स्पोर्ट्स कार है। सही है बात। तो ये सोमैटोसेंसरी एसोसिएशन एरिया मुख्तलिफ जगहों से इन्फॉर्मेशन को रिसीव करता है और उसको फिर इंटरप्रेट करता है। ओके हो गई बात। तो ये हमने देखा सोमैटोसेंसरी एसोसिएशन एरिया का काम है चीज़ों को इंटरप्रेट करना। नेक्स्ट आता है हमारे पास एमॉर्फोसिंथेसिस। बेसिकली क्या होता है, अगर हमारे किसी भी साइड का, किसी एक साइड का सोमैटोसेंसरी एरिया रिमूव हो जाए तो बॉडी की दूसरी साइड पे कुछ मसले आते हैं। दूसरी साइड पे क्यों आते हैं? क्योंकि आपको पता है राइट हेमिस्फीयर जो होता है हमारी बॉडी की लेफ्ट साइड को कंट्रोल कर रहा होता है और हमारा जो लेफ्ट हेमिस्फीयर है बॉडी की राइट साइड को कंट्रोल कर रहा होता है, ठीक है। तो जिस भी साइड का सोमैटोसेंसरी एरिया रिमूव करोगे बॉडी की दूसरी साइड पे क्या मसले आना शुरू हो जाएंगे, इंसान बॉडी की दूसरी साइड को अपनी साइड को पहचानना ही, रिकॉग्नाइज करना ही भूल जाता है। मिसाल के तौर पे अगर राइट साइड पे, राइट हेमिस्फीयर में मसला आया हुआ ना, तो इंसान अपनी बॉडी की लेफ्ट साइड को भूल ही जाएगा कि ना वो अपने लेफ्ट साइड से किसी चीज़ को सेंस कर सकेगा, ना मतलब ये तो बता सकेगा कुछ टच हुआ है, लेकिन ये नहीं आइडेंटिफाई कर सकेगा कि ये कैंची थी, ये चीज़ क्या थी, मतलब जो इंटीग्रेशन का काम है ये नहीं कर सकेगा, ठीक है। कई दफ़ा तो बल्कि अपने लेफ्ट हैंड को इग्नोर ही करना शुरू कर देते हैं, यही नहीं याद आता इसके पास लेफ्ट हैंड है भी। जो काम करेगा राइट हैंड से करेगा, जो काम करेगा राइट बॉडी से करेगा, लेफ्ट बॉडी को अपना भूल ही जाएगा। सही होगी बात। तो इस सिचुएशन को, इस कॉम्प्लेक्स सेंसरी डेफिसिट को हम नाम देते हैं एमॉर्फोसिंथेसिस। कंफ्यूज नहीं करना। एक हमने पहले पढ़ा था एस्टेरियोग्नोसिस, जिसमें हम शेप्स को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे थे, और, और हम अब हम पढ़ रहे हैं एमॉर्फोसिंथेसिस, जिसमें एक साइड ऑफ बॉडी बुरी तरह से इफेक्ट हो चुकी है, वहाँ पे कुछ होगा हम चीज़ों को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, अपनी बॉडी को भी इग्नोर करते हैं। आगे एक और चीज़ पढ़ेंगे पर्सनल निगलेक्ट सिंड्रोम, तो ये काफ़ी सिमिलर चीज़ें होती हैं।
ऑलराइट जी, ये मॉर्फोसिंथेसिस या पर्सनल इलेक्ट्रोनोम इनफैक्ट। खैर अब हम देखते हैं characteristics of dorsal column medial lemniscal signal transmission. अभी जो हमने पढ़ा था dorsal column medial lemniscal system, ये इसमें वो बता रहे हैं कि जो सिग्नल की ट्रांसमिशन हो रही है इसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। पहली कैरेक्टरिस्टिक को आपको बता रहे हैं डाइवर्जेंस। यार ये तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं डाइवर्जेंस क्या होती है। डाइवर्जेंस यही होती है ना कि एक न्यूरॉन मैसेज को लेके आ रहा है और वहाँ से आगे एक ज़्यादा न्यूरॉन मैसेज को लेकर जाएंगे और फिर वहाँ से आगे मजीद और न्यूरॉन मैसेज को लेकर जाएंगे। ये डाइवर्जेंस हमने पहले जब पढ़ी थी तो हमने कहा था डाइवर्जेंस के दो फंक्शन होते हैं, एक होता है सिग्नल्स को एम्पलीफाई करना, यहाँ पर याद होगा सिग्नल्स को एम्पलीफाई करना, यानी कि एक न्यूरॉन मैसेज को लाया था काफ़ी सारे न्यूरॉन मैसेज को आगे लेकर जाएंगे, जहाँ उसी जगह पर है लेकिन काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं। और एक कहा था कि सिग्नल्स को मुख्तलिफ मुख्तलिफ जगहों पर भेजना, तो ये याद है ना डाइवर्जेंस पढ़ी थी हमने। यहाँ पे भी यही बात कर रहे हैं कि डाइवर्जेंस होती है। अब डाइवर्जेंस में क्या हो रहा है जी, ये सेंसरी न्यूरॉन था जिसने किसी भी सिग्नल को रिसीव किया और ये सिग्नल को रिसीव करके लेके जा रहा था हमारे सेरिब्रल कॉर्टेक्स तक, लेकिन जब इसने पहला साइनैप्स किया तो एक न्यूरॉन के बजाय आगे दो तीन न्यूरॉन मैसेज को लेकर जा रहे हैं। फिर जब दूसरा साइनैप्स हुआ यानी कि थर्ड ऑर्डर न्यूरॉन जो अब जब आएंगे तो आगे मजीद नंबर ऑफ न्यूरॉन्स इंक्रीज़ कर गए हैं। तो यानी कि एक सेंसरी स्टिमुलस हुआ था लेकिन ब्रेन तक बहुत सारे न्यूरॉन उस स्टिमुलस के बारे में इंफॉर्मेशन को लेकर जा रहे हैं। अब ये बात याद रखिएगा, ये जो दरमियान वाले न्यूरॉन है ना, इसका एक्साइट होना ज़्यादा आसान है, साइड वाले का एक्साइट होना ज़्यादा मुश्किल है। ओके ओके बात, इसको यहाँ पर उन्होंने रिप्रेजेंट किस तरह से किया हुआ है, ये देखो, ये पहले देखो ये फर्स्ट ऑर्डर न्यूरॉन, ये वाला न्यूरॉन, इस न्यूरॉन के आगे एक्सॉन टर्मिनल्स बन रहे हैं, ठीक है। तो दरमियान वाला न्यूरॉन है ना, उसको एक दो तीन एक्सॉन टर्मिनल एक्साइट कर रहे हैं, और ये जो साइडों वाला न्यूरॉन है इसको सिर्फ एक न्यूरॉन टर्मिनल एक्साइट कर रहा है, इसको भी सिर्फ एक न्यूरॉन टर्मिनल एक्साइट कर रहा है। यानी कि जब स्टिमुलस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होगा सिर्फ दरमियान वाला एक्साइट होगा, अगर स्टिमुलस ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा तो फिर ये साइडों वाले भी एक्साइट हो जाएंगे। तो दरमियान वाले की एक्साइटेशन ज़्यादा होगी एज़ कम्पेयर टू साइडों वाले। ओके ओके बात। तो अब वो ये बात कर रहे हैं कि जब वीक स्टिमुलस होता है तो सिर्फ दरमियान वाले एक्साइट हो पाते हैं, फिर वेरी सिमिलरली इससे आगे भी ये वाला ज़्यादा आसानी से हो रहा है, ये वाला थोड़ी मुश्किल से हो रहे हैं। सही बात तो वो बता रहे हैं, इधर ऊपर ग्राफ देखिएगा, जब बिल्कुल वीक सा स्टिमुलस आया था तो मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ जी कि ये दरमियान वाला ये एक्साइट हो गया था, ये वाले हल्के हल्के एक्साइट हुए थे और बाकी तो बिल्कुल ही एक्साइट नहीं हुए। ओके हो गई ना बात। अच्छा, अब जब मैं स्टिमुलस को बढ़ाऊँगा तो दरमियान ये वाले तो तीन अभी भी एक्साइट होंगे, ये भी एक्साइट हो जाएगा, ये भी एक्साइट होना शुरू हो जाएगा। समझ रहे हैं बात को? यानी कि मज़ीद ज़्यादा नंबर ऑफ फाइबर एक्साइट होना शुरू हो जाएंगे और जो दरमियान वाला था वो अब ज़्यादा एक्शन पोटेंशियल प्रोड्यूस करेगा। मैं मिसाल देकर बातें करता हूँ। पहले था वीक सा स्टिमुलस, दरमियान वाला एक सेकंड में दस एक्शन पोटेंशियल बनाता था, ये दोनों पाँच पाँच बनाते थे, ठीक है, और बाकी सारे बनाते ही नहीं थे, बाकी सारे तो एक्साइट हो ही नहीं सके ना, ठीक। जब स्टिमुलस इंक्रीज़ किया तो दरमियान वाला दस की बजाय पच्चीस से एक्शन पोटेंशियल बनाना शुरू हो जाएगा, ये वाले दस दस एक्शन पोटेंशियल बनाना शुरू हो जाएंगे और एक दो और भी होंगे जो कि पाँच पाँच एक्शन पोटेंशियल बनाना शुरू कर देंगे। तो दरमियान वाले के number of action potential increase करके उसका स्टिमुलस बढ़ गया।
ठीक है, और हल्के हल्के स्टिमुलस बनाने वाले ज़्यादा हो गए, न्यूरॉन्स की तादाद ज़्यादा हो गई और दरमियान वाले के एक्शन पोटेंशियल ज़्यादा हो गए। जब मजीद स्ट्रॉन्ग स्टिमुलेशन की तो तकरीबन सारे ही न्यूरॉन्स ने मैसेज को लेकर पहुंच गए ब्रेन तक, तो न्यूरॉन्स की तादाद भी बढ़ गई और दरमियान वाले की एक्साइटेशन और ज़्यादा बढ़ गई है, तो ये एक्साइटेशन भी बढ़ना शुरू मजीद बढ़ती चली जाती है। तो ये वाली बात है जो उन्होंने यहाँ पे डाइवर्जेंस में डिस्कस की हुई है। ऑल राइट, फिर आती है टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन। ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि हमारा ब्रेन जो होता है वो दो चीज़ों को अलग अलग डिस्क्रिमिनेट किस तरह से कर सकता है। ये देखो, ये एक सिजर्स हैं, ये इनकी नोक है, दो नोक मैंने बिल्कुल करीब करीब कर दी हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा इसको दूर कर लो, इतना रख लो। अब आप एक एक्सपेरिमेंट चाहे खुद भी कर लीजिएगा। जब आप इन दोनों को इस तरह करके मैं एक फिंगर पे टच करता हूँ ना, आइस चाहे क्लोज कर लो, आप बता सकोगे कि ये दो चीज़ें मेरी फिंगर पे टच हो रही हैं। सही होगी बात। आप वेरी सिमिलरली इसी को आप अपने पेट पे लगाओ या अपनी कमर पे लगाओ तो आप देखोगे कि आपको लगेगा कि कोई एक ही चीज़ है जो मुझे चुभ रही है, दो अलग अलग चीज़ें नहीं फील होंगी। समझ रहे हैं बात को? ठीक। इसका मतलब है कि हमारी फिंगर पे इन दो पॉइंट्स को हमने अलग अलग डिस्क्रिमिनेट किया है। टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन अच्छी है, कमर पे टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन इतनी अच्छी नहीं है। हाँ, कमर पे अगर आप इसको इतना चौड़ा करके लगाओगे ना कमर पे, तो कमर को पता चलेगा कि हाँ ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। सही की बात। तो यही बात कर रहे हैं कि आपकी बैक पे थर्टी टू सेवेंटी मिलीमीटर्स यानी कि तीन सेंटीमीटर इतना डिस्टेंस होगा तो आप अलग अलग समझ सकोगे, और फिंगर्स में तो सिर्फ वन टू टू मिलीमीटर इतना भी हो तो आप समझ सकोगे, क्योंकि फिंगर्स में तो न्यूरॉन्स है वो बहुत क्लोजली प्लेस्ड हैं, यहाँ पे सेंसरी रिसेप्टर्स बहुत ज़्यादा हैं, और कमर पे आपके सेंसरी रिसेप्टर बहुत थोड़े होते हैं, उनकी तादाद थोड़ी है, उनकी डेंसिटी थोड़ी है। सही होगी बात। तो ये हो गई टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन। अब टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन में जाहिर सी बात है ये वाला स्टिमुलस जाएगा, यहाँ पे भी डाइवर्जेंस होती चली जाएगी, ये वाला स्टिमुलस जाएगा, यहाँ पे भी डाइवर्जेंस होती चली जाएगी। तो वो यही आपको दिखा रहा है कि मिसाल के तौर पर दो स्टिमुलस आए हैं, दोनों स्टिमुलस में डाइवर्जेंस हुई है, तो ये आपके ब्रेन में स्टिमुलस पहुंच रहा है। डाइवर्जेंस की वजह से ये नहीं है कि एक पीक यहाँ बनी एक पीक यहाँ बनी है, बल्कि ये सारे न्यूरॉन जो है वो एक्साइट हो रहे हैं। लेकिन जहाँ पे दो स्टिमुलस आए थे वहाँ पे हमारे पास दो पीक्स, अभी ब्लू वाले को देखिएगा, ठीक है, वहाँ पे दो पीक्स बन गई हैं, एक ये वाली पीक बनी है और एक ये वाली पीक बनी है, ठीक है, और दरमियान में एक वैली आ गई। तो अभी जो दरमियान में थोड़ा सा नीचे है ना, इससे ब्रेन समझ जाएगा कि यार दो अलग अलग बॉडीज बंदे को लगी हैं। अगर ये दो स्टिमुलस मज़ीद करीब होते, इतने करीब हो जाते कि ये दरमियान में ये जो वैली बनी ना बनती, ये दोनों को एक ही बन की ऊंचाई हो जाती, तो फिर ब्रेन इसको एक ही चीज़ आइडेंटिफाई कर पाता। गुड हो गई ना बात। ब्रेन उसको एक ही चीज़ आइडेंटिफाई कर पाता, दो चीज़ें अलग अलग ना आइडेंटिफाई कर पाता। तो ये हमने देखा कि ये ब्लू वाला किस तरह से हमारे पास सिग्नल बना है। अब वो बता रहे हैं कि ये जो एबिलिटी ऑफ टू पॉइंट, अच्छा ये बात याद रखिएगा, टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन के जो सिग्नल होते हैं ये हमेशा डॉर्सल कॉलम से जाते हैं। ये भी आप आगे जाकर जब डॉर्सल और इसके डिफरेंसेस को पढ़ते हैं ना, तो उसमें हम कहते हैं कि डॉर्सल वाइब्रेशन हमेशा डॉर्सल वाले से जाती है, एंटेरोलेटरल से नहीं जाती। इसी तरह से टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन भी हमेशा डॉर्सल मीडियल से जाती है, एंटेरोलेटरल से नहीं जा सकती, क्योंकि बड़ी फाइन चीज़ है ना, ठीक है। और डाइवर्जन अभी हम पढ़ भी करेक्टरिस्टिक वैसे डॉर्सल कॉलम की रहे हैं। अच्छा, अब वो कह रहे हैं टू, ये जो टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन है ये मज़ीद अच्छी हो जाती है ड्यू टू लेटरल इनहिबिशन। अब लेटरल इनहिबिशन में मैंने आपको पता होगा, याद होगा आपको, लेटरल इनहिबिशन में ये बात डिस्कस करते हैं कि जब दो न्यूरॉन्स किसी भी मैसेज को लेकर जा रहे हैं तो वो सात वालों को इनहिबिट कर रहे होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे ये नर्व फाइबर भी कुछ सिग्नल्स को लेकर, ये तीन चार नर्व फाइबर जो सिग्नल्स को लेकर जा रहे हैं। ये जब सिग्नल्स को लेकर जाते हैं ना तो ये अपने साथ वाले को इनहिबिट करता है, इधर वाले को भी इनहिबिट कर देगा। जब ये सिग्नल को लेकर जाएगा, ये इधर वाले को भी इनहिबिट करेगा, इधर वाले को भी इनहिबिट करेगा। ये सिग्नल को लेकर जाएगा, ये अपने हर साथ वाले को इनहिबिट करेगा। अब मिसाल के तौर पर इसको भी स्टिमुलस मिल गया और इसको भी स्टिमुलस मिल गया। जब इन दोनों को स्टिमुलस मिलेगा ना तो ये दोनों इस वाले को तो इनहिबिट करेंगे, ये वाला भी इसको इनहिबिट करेगा, ये वाला भी इसको इनहिबिट करेगा। तो ब्रेन के पास एक तो यहाँ से एक सिग्नल पहुँच जाएंगे, एक यहाँ से सिग्नल पहुँच जाएंगे और दरमियान वाले सिग्नल नहीं पहुँच सकेंगे। तो आप देख सकते हो कि ये जो रेड वाली कर्व्स हैं इसमें एक ये सिग्नल पहुँचे हैं, एक ये सिग्नल पहुँचे हैं और दरमियान में कोई सिग्नल नहीं पहुँचा। तो टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन की वजह से बहुत ही अच्छी हमारी, मतलब लेटरल इनहिबिशन की वजह से बहुत ही अच्छी टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन हो सकी है। गुड हो गई बात। तो ये जो लेटरल इनहिबिशन होती है इसको हम सराउंड इनहिबिशन भी कहते हैं कि हर न्यूरॉन ने अपने सराउंडिंग वाले न्यूरॉन्स को, सराउंडिंग वाले नर्व फाइबर्स को इनहिबिट कर दिया है। इसकी वजह से increase the degree of contrast in sensory pattern, exact पता पता चलता है कि चीज़ जो है वो कहाँ पे किस तरह से आ रही है। ऑल राइट, गुड हो गई बात। डॉर्सल कॉलम न्यूक्लियाई के अंदर भी अच्छा, फिर ये देखिएगा यहाँ पे वो एक और बात डिस्कस कर रहे हैं कि ये जो लेटरल इनहिबिशन है ये हर साइनैप्स पे जाके आपके पास हर साइनेप्टिक लेवल पे पाई जाती है। जिस तरह मिसाल के तौर पे अगर ये हम कहते हैं कि जी ये हमारे पास चलना शुरू हुआ डॉर्सल कॉलम वाला, ये मेडुला ऑब्लोंगाटा में साइनैप्स हुए तो यहाँ भी लेटरल इनहिबिशन होगी, फिर आगे थैलेमस में हुए तो यहाँ भी लेटरल इनहिबिशन होगी। जहाँ पे भी ये साइनैप्स हो रहे हैं ये लेटरल इनहिबिशन ज़रूर कर रहे होते हैं। इसी वजह से हमारे पास बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कॉन्ट्रास्ट डेवलप हो जाता है। नेक्स्ट आता है ट्रांसमिशन ऑफ रैपिडली चेंजिंग या रैपिड सेंसेशन। अब ज़ाहिर सी बात है जो रैपिडली चेंजिंग सेंसेशन होती हैं, कोई चीज़ मूव कर रही है या कोई इस तरह की सेंसेशन है, वो भी फौरी तौर पे हमारे ब्रेन तक पहुंचती हैं और फौरी तौर पे जो भी चीज़ पहुंचती है ना वो डॉर्सल मीडियल ट्रैक से ही पहुंचती है, क्योंकि डॉर्सल मीडियल ट्रैक फास्ट है, साइडों वाले स्लो है। ओके ओके बात। तो यानी कि कोई चीज़ रैपिडली आपके या कोई चीज़ मूव कर रही है, इसके सेंसेशन भी यही लेकर जाएंगे। वेरी सिमिलरली जो वाइब्रेटरी सिग्नल्स होते हैं, अब वो भी ज़ाहिर सी बात है, देखो ना एक सिग्नल है वो क्या ऐसा दर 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 लगे हुए हैं, तो वो स्टिमुलस मिला हटा, मिला हटा, मिला हटा, तो जैसे ही मिलता है स्टिमुलस फ़ौरन सिग्नल देते हैं, सिग्नल स्टिमुलस हटता है सिग्नल ख़त्म। तो ये वाला जो वाइब्रेशन का काम है ये भी हमारा यही होते हैं जो कि मैसेज को लेकर जा रहे होते हैं हमारे सेरेब्रल कॉर्टेक्स तक। फिर अगला पॉइंट वही था वाइब्रेशन वाइब्रेशन वाला। अब एक और बात वो बता रहे हैं कि हमें ये तो पता चल गया है कि वाइब्रेशन है सिर्फ डॉर्सल मीडियल ट्रैक से जाना है, तो हम डॉर्सल मीडियल ट्रैक को टेस्ट करने के लिए वाइब्रेशन देख लेते हैं। क्या मतलब, ट्यूनिंग फोर्क होता है ना, वाइब्रेट करता है वो, ठीक है, उसको आप ऐसे जब किसी भी जगह पे बीट करते हैं तो वो वाइब्रेट करता है, वो जो इस तरह का ट्यूनिंग फोर्क होता है, होप सब पता ही होगा सारों को। एनीवेज हम करते क्या है, tuning fork vibrating tuning fork पकड़ते हैं और वो बंदे की मुख्तलिफ जगह पे रखते हैं। अब अगर तो मैंने ट्यूनिंग फोर्क रखा बंदे के घुटने पे, बंदे ने कहा मुझे कोई वाइब्रेशन फील हो रही है, तो मैं कहूँगा इसका मतलब है घुटने से लेकर ब्रेन तक का जो इसका डॉर्सल मीडियल कॉलम था जिसने मैसेज को लेकर जाना था वो ठीक है, सही। फिर मैंने ट्यूनिंग फोर्क को रखा उसके हाथ पे, उसने कहा मुझे हाथ पे वाइब्रेशन फील हो रही है, मैं कहूँगा इसका मतलब है यहाँ पे इसका डॉर्सल मीडियल कॉलम ठीक है। पाँव पे रखा, इसने कहा वाइब्रेशन फील हो रही है, मैं कहूँगा पाँव से भी वाइब्रेशन को लेकर जाने वाले ट्रैक ठीक है। अगर मैंने पाँव पे रखा और उसने कहा यार ये कोई चीज़ मुझे महसूस तो हो रही है, आप कोई चीज़ कोई लोहे की चीज़ रख रही हो, कोई ठंडी सी चीज़ रख रहे हो, लेकिन कोई वाइब्रेशन नहीं फील हो रही, बस कुछ चीज़ रखी हुई है आपने, तो मैं कहूँगा इसका मतलब है कि इसको सिर्फ ठंडा महसूस हो रहा है, ये तो एंटेरोलेटरल ट्रैक से भी इंफॉर्मेशन जा सकती है। तो इसके एंटेरोलेटरल ट्रैक ठीक होंगे लेकिन डोर्सल मीडियल ठीक नहीं है, क्योंकि इसको वाइब्रेशन फील नहीं हो रही, लेकिन इसको कोल्ड फील हो रहा है, इसको टच फील हो रहा है, तो ये कोल्ड और क्रूड टच वगैरह तो एंटेरोलेटरल ट्रैक से भी जा सकते हैं। सही होगी बात। तो कितना कमाल तरीके से हमने जज कर लिया ना डोर्सल मीडियल ट्रैक को कि कहाँ पे सही है कहाँ पे गलत है। ऑल राइट जी, नेक्स्ट आता है हमारे पास interpretation of sensory stimulus intensity. ये वाली बातें हम पहले काफ़ी डिस्कस कर चुके हैं, अगर आपको याद हो तो, तुम्हें याद हो कि ना याद हो। अ, एक तो बात हमने की थी कि जैसे जैसे स्टिमुलस इंक्रीज करता रहता है, एक तो स्पेशियल समेशन और टेम्पोरल समेशन होती चली जाती है, यानी कि जितना ज़्यादा स्टिमुलस होगा उतने ज़्यादा नंबर ऑफ फाइबर मैसेज को लेकर जाएंगे, और जितना ज़्यादा स्टिमुलस होगा उतनी ज़्यादा एक्शन पोटेंशियल प्रोड्यूस होंगे। ये तो बात सिंपल थी। यहाँ पे अब जो वो बात कर रहे हैं ना, वो कर रहे हैं, यार एक ग्राफ पढ़ा था हमने, अब पता नहीं, ये वाला ग्राफ, इस ग्राफ में हमने बड़ी एक ज़बरदस्त बात डिस्कस की थी। मैं एक दफ़ा दोबारा पहले आपको ये ग्राफ एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहले तो रियल लाइफ एग्जाम्पल, एग्जाम्पल ये थी कि अगर मेरे हाथ पे किसी ने टेन ग्राम्स की चीज़ रख दी है तो मैं उसको आइडेंटिफाई कर सकूँगा। अब कोई बंदा टेन ग्राम की एक और चीज़ रख दे तो मैं समझ जाऊँगा कि वेट बढ़ गया है, यानी कि मेरा हाथ या मैं टेन ग्राम्स को भी आइडेंटिफाई कर पा रहा हूँ, ठीक। लेकिन अगर मैंने हाथ पे कोई दो किलो की ईंट रखी हुई हो और उस ईंट के ऊपर कोई बंदा टेन ग्राम रख दे, मैं सेंस नहीं कर सकूँगा। तो पहली बात यह हो गई कि जब स्टिमुलस कम था मेरी सेंसिटिविटी ज़्यादा थी, जब स्टिमुलस बढ़ गया मेरी सेंसिटिविटी कम हो गई। ये तो बात हो गई। अब इसकी सिग्निफिकेंस क्या थी? इसकी सिग्निफिकेंस ये थी कि जैसे शुरू में मैं हर टेन ग्राम को आइडेंटिफाई कर पा रहा था, अगर स्टिमुलस के बढ़ने के बावजूद मैं इसको हर छोटे मोटे को आइडेंटिफाई कर पाता तो मेरी रेंज ऑफ सेंसेशन काफ़ी कम हो जाती। कैसे कम हो जाती? देखो भाई साहब, बात ये है, मैं मिसाल के तौर पे ना हेयरिंग की एग्जांपल देता हूँ। अब एक तो मैंने ये एग्जांपल दे दी ना, अब हम हेयरिंग की एग्जांपल देते हैं। साउंड की जो लाउडनेस है, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ जी वो होती है zero decibel, one decibel, two decibel, three decibel, करते करते थाउजेंड डेसिबल तक। अब मिसाल समझ लो कि इंसान की जो हेयरिंग की रेंज है वो है ज़ीरो डेसिबल से लेके वन थाउजेंड डेसिबल तक, सही है। और जो हमारा रिसेप्टर पोटेंशियल है, यानी कि जो रिसेप्टर है उसकी ग्रेडेशन होती है ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक, वो हंड्रेड ये मिली वोल्ट्स तक प्रोड्यूस कर सकता है रिसेप्टर पोटेंशियल, इससे ज़्यादा प्रोड्यूस नहीं कर सकता, सही। तो अब इसकी रेंज हो गई है ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक। एक आम आदमी से अगर मैं कहूँगा ना कि यार स्टिमुलस की रेंज है ज़ीरो से लेकर थाउजेंड तक, लेकिन हमारे पास जो थर्मामीटर है उसके अंदर डिग्री सिर्फ सौ डिग्री बनी हुई है, तो बंदा कह देगा यार हर दस डिग्री, हर स्टिमुलस जब दस बढ़े ना तो एक डिग्री बढ़ा दो, यानी कि मैं अगर ये हंड्रेड डिग्रीज बनी हुई है ना हमारे थर्मामीटर पे, तो one degree equals to stimulus का टेन। समझे मेरी बात को? मैं एक बार मैं या बल्कि ऐसा करते हैं, इसको ना ज़ीरो से हंड्रेड नहीं करते, इसको ज़ीरो से टेन कर देते हैं।
यानी कि मेरे पास एक थर्मामीटर है जिस थर्मामीटर पे सिर्फ टेन निशान लगे हुए हैं, ये देखो जी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, और दूसरी तरफ जो मेरे पास स्टिमुलस है वो है ज़ीरो से लेकर थाउजेंड तक का। तो अब इतने बड़े स्टिमुलस को हम कैसे इसमें रखेंगे? आप कह दोगे यार पहले वाले को कर दो ज़ीरो, दूसरे वाले को कर दो हंड्रेड, तीसरे वाले को कर दो टू हंड्रेड, यानी each degree is equals to one hundred, और ये हमारे पास थाउजेंड कवर हो जाएगा। बहुत ही अच्छा ख़ानदानी काम हो गया यार, वेरी गुड। लेकिन इस काम में एक मसला है, वो क्या, आप ज़ीरो को आइडेंटिफाई कर सकोगे और उसके बाद हंड्रेड को आइडेंटिफाई कर सकोगे। अगर मैं आपसे कहूँ टू थ्री स्टिमुलस फाइव है, आइडेंटिफाई नहीं होगा आपसे। जाहिर सी बात है ज़ीरो और हंड्रेड की डिग्री है ना, तो या ज़ीरो आइडेंटिफाई होगा या हंड्रेड होगा, इसके दरमियानी तो कुछ आइडेंटिफाई होना नहीं है। अब मैं ये चाहता हूँ कि जब स्टिमुलस थोड़ा हो ना तो मुझे एक एक ग्राम का भी पता चले, थोड़ा सा भी इंक्रीज डिक्रीज पता चले। तो इसके लिए क्या किया जाए? अब इसके लिए ना एक और फार्मूला है। वो क्या फार्मूला है? हम कहते हैं कि यार देखो तुम्हारे पास टेन डिग्रीज है ना, ये one two three four five six seven eight nine ten, जो शुरू की डिग्रीज है ना उनको रखो छोटा, पहले ये ज़ीरो, दूसरी रखो वन, ठीक है, यानी कि यहाँ पे मुझे ज़ीरो और वन का भी डिफरेंस फील हो जाए। फिर फिर अब मज़ीद एक ग्राम का फ़र्क तो खैर बहुत थोड़ा होगा, अब रख दो फाइव, फिर आपने मज़ीद इसको थोड़ा सा बढ़ा दो, फिर रख दो आप फिफ्टी, फिर इसको आप डिफरेंस थोड़ा मज़ीद बढ़ा दो, अब आप रख दो टू हंड्रेड, फिर इसको थोड़ा मज़ीद बढ़ा दो और आप इसको रख दो थ्री हंड्रेड, सौ का डिफरेंस आना शुरू हो गया, फिर दो सौ का फाइव हंड्रेड, फिर यहाँ पे मैं कहता हूँ जी इसको थ्री हंड्रेड, एट हंड्रेड, फिर यहाँ पे कर दो थाउजेंड, फिर यहाँ पे कर दो टू थाउजेंड। तो हैं टेन डिग्रीज ही, लेकिन इन टेन डिग्रीज में बहुत बड़ी रेंज कवर हो गई है, जीरो से लेकर टू थाउजेंड की रेंज कवर हो गई है। और इस रेंज की खासियत क्या है? शुरू शुरू में तो हम एक एक ग्राम का डिफरेंस फील कर पाते हैं, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे तो बहुत बड़ा डिफरेंस फील, मतलब एक एक ग्राम का डिफरेंस फील नहीं होगा, फिर बड़े बड़े डिफरेंस फील होंगे। तो यही तो आपकी बॉडी में सिस्टम एग्जिस्ट करता है। जब आपके पास वजन थोड़ा था तो आप एक एक ग्राम के डिफरेंस को फील कर पा रहे थे, लेकिन जब वजन बढ़ता चला जाता है तो फिर आप एक एक ग्राम को फील नहीं करते, फिर बड़ी चीज़ को फील करते हो। शुरू में तो एक ग्राम की पेंसिल को भी आप फील कर लेते हो, लेकिन जब एक किलो आपके ऊपर लगा हुआ होगा ना तो फिर आपको कोई आधा किलो और रखेगा तो फील होगा, एवं दो तीन ग्राम फील नहीं होना। समझ रहे हैं बात को? तो ये बात है जो कि यहाँ पे वो सारी एक्सप्लेन कर रहे हैं। At low stimulus intensity slight changes in intensity increase the potential markedly. जब स्टिमुलस थोड़ा होता है तो स्लाइट सी चेंज भी पोटेंशियल को काफ़ी बढ़ा देती है, और जब स्टिमुलस ज़्यादा हो जाता है at high level of stimulus intensity further increases in receptor potential are slight. जब बहुत हाई पे चले जाते हैं तो फिर रिसेप्टर पोटेंशियल में हज़ार से दो हज़ार पे गए हैं, लेकिन एक डिग्री का फ़र्क पड़ा है, स्लाइट चेंज आ रही है रिसेप्टर पोटेंशियल में। ओके हो गई बात। तो यही बात वो साउंड इंटेंसिटी के बारे में बता रहे हैं। इसी वजह से जब हल्की सी बात होती है तो आपको हल्का सा बंदे की विस्पर भी सुनाई देती है, लेकिन अगर बहुत शोर शराबा हो रहा हो तो एक विस्पर को हमारा कान आइडेंटिफाई करता ही नहीं है। गुड हो गई ना बात? I hope so कि ये बात आपको समझ में आ रही है।
अच्छा जी, फिर अब वो आगे एक मज़ीद बात कर रहे हैं। आगे आता है हमारे पास importance of tremendous intensity range. Importance बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है भाई। देखो एक जो कैमरा होता है उसमें ना हमारा अब जो कैमरा है ना उनमें ये वाला सिस्टम नहीं लगा हुआ। इतने अल्लाह ताला ने ये हम इंसानों में तो बनाया हुआ है, लेकिन एक जो आपने सादा सा कैमरा बनाया हुआ है उसकी सेंसिटिविटी जो होती है वो सेम रहती है। इसी वजह से जब बहुत डिम लाइट होती है तो कैमरा उसमें सही से कैप्चर नहीं कर पाता, ठीक है। और अगर बहुत ही ब्राइट लाइट हो जाए, कैमरे के अंदर लाइट पड़ रही हो, तो वो आपको पता है ना सूरज के पड़ने की वजह से बहुत ही ब्राइट सी पिक्चर बन जाती है, कैमरा तब भी सही काम नहीं कर पाता, ठीक है। तो कैमरा सिर्फ एक दरमियानी रेंज में सही काम कर पाता है क्योंकि उसके अंदर ये वाली सेंसिटिविटी नहीं बनी हुई कि भाई हल्की सी जब लाइट होगी तो तुम छोटी छोटी चीज़ को भी रिकग्नाइज़ करो, जब ज़्यादा लाइट ज़्यादा लाइट होगी तो तुम थोड़ी चीज़ों को रिकग्नाइज़ करो। तो ये सेंसिटिविटी कैमरा में नहीं है, अल्लाह का शुक्र है हमारे अंदर है। इसलिए जब लाइट बहुत थोड़ी सी होती है आप तब भी रिकग्नाइज़ कर रहे होते हो। जैसे हम एक अंधेरे कमरे में एक फ़ोन को ऑन करो ना आप, तो उससे भी आपको उसकी भी लाइट बड़ी वाज़ेह तौर पर पता चल जाती है। तो लाइट थोड़ी है, स्टिमुलस थोड़ा है, आप हल्की सी चीज़ को भी आइडेंटिफाई कर लोगे। लेकिन पूरा सूरज चमक रहा हो, रोशन दिन हो, तो ज़ाहिर बात है आप एक फ़ोन की लाइट को आइडेंटिफाई नहीं कर सकोगे। तो ये नहीं कि जब स्टिमुलस बढ़ गया आपकी सेंसिटिविटी कम हो गई। ज़बरदस्त सिस्टम रखा हुआ है अभी अल्लाह ताला ने, सुबहान अल्लाह। अच्छा जी, आगे आते हैं अब वेबर फेक्नर प्रिंसिपल। अब यही जो चीज़ें हैं ना आपकी, इनको एक्सप्लेन करने के लिए दो प्रिंसिपल हैं हमारे पास, एक है पावर लॉ और एक है Weber Fechner principle. Weber Fechner principle कह रहा है कि इंसान जो है वो रेशो ऑफ चेंज को स्टिमुलस में जो रेशो ऑफ चेंज आ रही है उसको आइडेंटिफाई कर पाता है। इस तरह मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको ये वाला दिखाऊं तो यहाँ पे रेशो को आइडेंटिफाई कर पा रहे हो आप, जीरो से वन या कह लो वन से टू ग्राम, वन से टू ग्राम को आप आइडेंटिफाई कर पाते हो, लेकिन वन हंड्रेड एंड वन और वन हंड्रेड एंड टू को आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाते। इन दोनों का फ़र्क आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। और वन या चलो वन और टू कह लो, टेन ग्राम, एक चीज़ टेन ग्राम की हो, एक चीज़ ट्वेंटी ग्राम की हो, आप आराम से फ़र्क बता दोगे। लेकिन एक चीज़ वन थाउजेंड टेन ग्राम की हो और एक चीज़ वन थाउजेंड ट्वेंटी ग्राम की हो, आपको फ़र्क नहीं पता चलेगा। अब ये बात ये है, यहाँ पे इनकी रेशो बहुत थोड़ी है। अगर मैं आपसे कहूँ ना, आप कैलकुलेटर पर कैलकुलेट करके देख लो, thousand twenty divided by thousand ten करो और ट्वेंटी डिवाइडेड बाई ये करो, इसका तो आंसर आ जाएगा टू और इसका आंसर आएगा पता नहीं zero point zero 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 one, ठीक है। तो ये वाली जो रेशो है ये बहुत ही छोटी सी रेशो है और ये वाली रेशो काफ़ी बड़ी रेशो है। तो हम स्टिमुलस में चेंज तो सेम है, यहाँ भी दस ग्राम का फ़र्क है, यहाँ भी दस ग्राम का फ़र्क है, तो हम स्टिमुलस में चेंज को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते, हम रेशो के चेंज को आइडेंटिफाई कर पाते हैं। रेशो के चेंज का क्या मतलब है, अगर यहाँ पे 10 से 20 ग्राम हुआ था और हमने आइडेंटिफाई किया था, तो यहाँ भी भाईजान थाउजेंड ग्राम से टू थाउजेंड ग्राम करो, हम आइडेंटिफाई कर लेंगे, सही है। हम रेशो चेंज को डबल हो रहा है आइडेंटिफाई कर लेंगे। या तो हाँ, बस यही बात थी कि हम, आपने ये नहीं देखना कि चेंज कितना आ रहा है, आपने देखना है कि रेशो में चेंज कितना आ रहा है, और रेशो में चेंज को हम रिकग्नाइज कर लेते हैं।
सही होगी ना बात? तो यही वाली बात है जो वेबर फ्लेक्सनर प्रिंसिपल कहता है कि हम रेशो ऑफ द चेंज को रिकग्नाइज करते हैं और फिर उसके आगे मैथमेटिकल चीज़ है उसको आप ऐसी एज इट इज़ चाहे स्टेटमेंट का रट्टा मार लें, कोई इसमें ऐसी डिफिकल्ट चीज़ नहीं है। फिर आगे पावर लॉ होता है, उसके लिए भी ये स्टेटमेंट है, उसका भी आप रट्टा मार लें, बस वो जिस तरह पावर इंक्रीज करती चली जाती है यार, उसमें भी बेसिकली ऐसे ही होता है ना। देखो जिस तरह मैंने यहाँ पर किया ना कि एक डिग्री, पहली डिग्री में एक ग्राम का फ़र्क है, दूसरी डिग्री में पाँच ग्राम का, तीसरी डिग्री में फोर्टी फाइव ग्राम का, तो चौथी डिग्री में फिफ्टी ग्राम्स का, इस तरह से चल रही है ना सूरत हाल, ठीक है। पावर में भी इसी तरह से होता है, आप ना टू की प-, टू की पावर टू करना शुरू कर दो, आगे आ जाएगा आंसर फोर, फिर फोर का करो स्क्वायर, आगे आ जाएगा आंसर एट, फिर एट का करो स्क्वायर, आगे आ जाएगा आंसर सिक्सटीन, सिक्सटीन का स्क्वायर करो सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर का स्क्वायर करो, हम्म, पता नहीं क्या आता है, वन फोर्टी फोर आता है शायद, <clears throat> नहीं नहीं बहुत ही बड़ा आंसर आएगा। तो अब देखो पहले दो में सिर्फ टू का फ़र्क है, फिर फोर का फ़र्क है, फिर एट का फ़र्क है, फिर फोर्टी, फोर्टी एट का फ़र्क है, डिफरेंस इंक्रीज करता चला जा रहा है। तो पावर लॉ में भी ऐसे सिस्टम चल रहा है ना, जिस तरह से हमारे यहाँ पे चल रहा था डिफरेंस इंक्रीज करता चला जा रहा है, सही है के बात। तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए आपके पास पावर लॉ भी आ गया। ऑल राइट जी, यहाँ पे हमारे पास जो टेक्टाइल सेंसेशन थी वो कंप्लीट होती हैं। आपको याद होगा हमने यहाँ पे जो सेंसेशन पढ़ी थी उसमें अ, हमने कहा था हम मैकेनो रिसेप्टर्स को इस चैप्टर में डिटेल, डिटेल से डिस्कस करेंगे, और मैकेनो रिसेप्टर्स में जो टेक्टाइल सेंसेशंस थी, टच, वाइब्रेशन, पेन, वो हो गई, सॉरी टच, हाँ, अ, टच, वाइब्रेशन, प्रेशर, वो हो गई हैं। अब पोजीशन सेंसेस की तरफ आते हैं। पोजीशन सेंसेशन में हमने कहा था कि एक स्टैटिक पोजीशन होती है और एक रेट ऑफ मूवमेंट सेंसेस होती हैं। तो इसी तरह से एक आपके पास आएगी स्टैटिक पोजीशन सेंस और दूसरी आएगी रेट ऑफ मूवमेंट सेंस, जिसको आप डायनामिक प्रोप्रियोसेप्शन भी कहते हो। स्टैटिक वाले तो आपकी जिस तरह से मसल स्पिंडल्स हो गए, गोल्जी टेंडन ऑर्गन हो गई, हर वक्त बता रही होती हैं कौन सा मसल कितना कॉन्ट्रैक्टेड है, कौन सी चीज़ किस तरह से मौजूद है, आपको आपकी बॉडी की स्टैटिक कंडीशन के बारे में हर वक्त मालूम होता है। आसान चीज़, कोई इसमें ऐसा मुश्किल चीज़ नहीं है। ओके हो गई बात। गोल्जी टेंडन होते हैं, वो टेंडन की टेंशन बता, बता रहे होते हैं। <clears throat> आप आंखें बंद करो और एक जगह पर लेटे हुए हो, आपको सारा पता होता है कि भाई पाँव ऊपर है, टांग बेंड हुई हुई है, टांग बेंड नहीं हुई हुई, मैंने राइट साइड पे करवट ली हुई है कि लेफ्ट साइड पे करवट ली हुई है, या सब पता होता है आपको। तो स्टैटिक कंडीशन के बारे में आपको पता होता है। ये हमारे रिसेप्टर्स मैकेनो रिसेप्टर्स होते हैं जो कि डीप मुख्तलिफ जगहों पे मौजूद होते हैं। ऑल राइट जी, पैसिनियन कॉर्पसल्स भी इसमें इन्वॉल्व हैं, मुख्तलिफ कॉर्पसल्स इसमें इन्वॉल्व हैं। और फिर दूसरी होती है आपकी जो आपकी रेट ऑफ चेंज आ रही होती है, आप भाग रहे हो, कोई भी चीज़ मूव कर रहे हो, तो वो भी आपको पता चल रहा होता है कि मैं अपनी कोई भी चीज़ मूव कर रहा हूँ, मेरा मसल कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, मैं मुक्का मार रहा हूँ, मेरा सर घूम रहा, ये चीज़ें भी पता चल रही होती हैं। तो ये बेसिकली आपके पास डायनामिक प्रोप्रियोसेप्शन है, जिसको आप काइनेस्थीसिया भी कह सकते हो। सही, इस सारी इन्फॉर्मेशन को आपके ब्रेन तक पहुंचाने में डॉर्सल मीडियल लेमनिस्कल सिस्टम का काम है। प्रोप्रियोसेप्शन की इन्फॉर्मेशन भी सारी यहीं से जाती है, क्योंकि इसमें देखो ना लम्हा ब लम्हा फ़ौरन पता चलना चाहिए जब भी कोई मसल मूव कर रहा है, जब भी कोई टेंडन ऑर्गन मूव कर रहा है, जब भी हो रहा है तो वह लम्हा ब लम्हा स्पीड से इन्फॉर्मेशन पहुंचती है और एक बड़ी स्पेशल, स्पेशल ओरिएंटेशन के साथ पहुंचती है।
तो वाइब्रेशन खासतौर पर यहीं से पहुंचेगी, टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन खासतौर पर यहीं से पहुंचेगी और प्रोप्रियोसेप्शन खास तौर पर यहीं से पहुंचेगी। बाकी हम कहते हैं कि पेन में जो तेज़ पेन है वो यहाँ से पहुँच जाएगी और इसी तरह से जो पेन हमने लोकलाइज करनी है वो यहाँ से पहुँच जाएगी। लेकिन अगर स्पेशल चीज़ों की बात की जाए तो टू पॉइंट डिस्क्रिमिनेशन, वाइब्रेशन और प्रोप्रियोसेप्शन, ये तीनों चीज़ें तो आकर डॉर्सल मीडियल कॉलम से ही पहुँचेंगी। डन। डॉर्सल मीडियल कॉलम काफ़ी हद तक कंप्लीट होता है। अब हम आते हैं एंटेरोलेटरल कॉलम की तरफ। एंटेरोलेटरल कॉलम आपके पास यहाँ पे ये वाइट मैटर, एंटीरियर वाला वाइट मैटर और ये लेटरल वाला वाइट मैटर मौजूद है। होता बेसिकली क्या है, जनाब वाली सेंसरी डॉर्सल कॉलम में तो हमने कहा था ना सेंसरी न्यूरॉन आता है, उसकी एक मीडियल ब्रांच होती है जो कि ऊपर चली जाती है और सनैप्स करती है मेडुला ऑब्लोंगेटा में, और बाकी लेटरल ब्रांचेस होती हैं जो कि यहीं पर कहीं ना कहीं सनैप्स कर रही होती हैं। सेंसरी वाले में तो हमने कहा था कि ये अगर आपके पास एक सेंसरी न्यूरॉन आ रहा है, यहाँ पे उसकी सेल बॉडी मौजूद है, ये आया, इसने इसी ग्रे मैटर के अंदर सनैप्स कर देना है, ठीक है। तो यहीं पर सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन शुरू हो जाएगा। ग्रे मैटर में ये सनैप्स करेगा। कौन सी जगह पर सनैप्स करता है? असल में ये जो ग्रे मैटर है ना, इसको हमने डिवाइड किया हुआ होता है कुछ लेमेलाई के अंदर। यहाँ पे देखें उन्होंने डिवाइड किया हुआ है ग्रे मैटर को one two three four five six, ठीक है। तो जो आपका एंटीरोलेटरल वाले सेंसरी न्यूरॉन होते हैं ना, वो lamella number one, lamella number four, lamella number five, lamella number six, इनके अंदर साइनैप्स कर रहे होते हैं, ठीक है। साइनैप्स करके सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन स्टार्ट हो जाता है और सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन जैसे स्टार्ट होता है वो साथ ही डीक्यूसेट करता है, साइड बदलता है, क्रॉस करता है। सही के बाद डीक्यूसेट कहाँ से करता है? एंटीरियर कमिश्चर से। बेसिकली बात यह है कि हमने ये स्पाइनल कॉर्ड बनाई थी ना, स्पाइनल कॉर्ड में ये जो बटरफ्लाई शेप स्पाइनल कॉर्ड का अंदर ग्रे मैटर था, इस ग्रे मैटर के दरमियान में जो ये एक हॉलो ट्यूब मैंने बनाई थी, ये बेसिकली आपके पास सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड होती है। अब इसके कुछ पीछे से भी ग्रे मैटर गुजर रहा है, कुछ आगे से भी है। ये पीछे वाले को हम कहते हैं पोस्टीरियर कमिश्चर, आगे वाले को कहते हैं एंटीरियर कमिश्चर। ओके ओके बात। तो ये जो आपका सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन होता है एंटेरोलेटरल सिस्टम का, ये एंटीरियर कमिश्चर में डीकुसेट करता है और डीकुसेट करने के बाद या तो ये लेटरल कॉलम में ऊपर जाना शुरू हो जाएगा या ये एंटीरियर कॉलम में ऊपर जाना शुरू हो जाएगा। सही, ऊपर जाएगा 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 जाएगा, कहाँ तक जाएगा? सेकंड ऑर्डर न्यूरॉन इसका भी थैलेमस तक पहुँचता है। डॉर्सल मीडियल वाले का सेकंड ऑर्डर मेडुला ऑब्लोंगेटा में स्टार्ट हुआ था और थैलेमस तक पहुंचा था। इसका स्पाइनल कॉर्ड में स्टार्ट हो जाता है और थैलेमस तक पहुंचता है। अब चूंकि ये स्पाइनल कॉर्ड में स्टार्ट हो रहा है, थैलेमस तक पहुंच रहा है, इस ट्रैक को हम नाम देते हैं स्पाइनोथैलेमिक ट्रैक। दो तरह के होते हैं, lateral spinothalamic tract, anterior spinothalamic tract. कोई चीज़ मुश्किल है ही नहीं यार। अच्छा, थैलेमस में कौन सी जगह तक पहुंच रहा है? वहीं तक, एक तो बेसोलेटरल कॉम्प्लेक्स तक जहां तक आपका डॉर्सल मीडियल वाले भी पहुंचे थे, और दूसरा इंट्रालैमिनर न्यूक्लियस तक। ये इंट्रालैमिनर न्यूक्लियस क्या होते हैं? बेसिकली थैलेमस में ना दरमियान में लैमिना होता है, जो मैंने वाई शेप बनाया हुआ है, इस लैमिना में न्यूक्लिया होते हैं। तो इन इंट्रालैमिनर न्यूक्लिया तक आपके पास मैसेज लेकर जा रहा होता है ये। तो बस यही वाली बात है जो यहाँ पर उन्होंने डिस्कस की हुई थी, कोई इसमें ऐसी डिफिकल्ट चीज़ नहीं थी। फिर आती है characteristic of transmission in anterolateral pathway. जब एंटेरोलेटरल पाथवे किसी भी इन्फॉर्मेशन को लेकर जा रहा होता है तो उसकी इन्फॉर्मेशन की क्या करेक्टरिस्टिक्स है? नंबर एक, स्लो वेलोसिटी से लेकर जाएगा, डॉर्सल मीडियल वाला हाई वेलोसिटी लेकर गया था। ये कम लोकलाइजेशन से लेकर जाएगा, यानी स्पेसिफिक जगह का नहीं बता पाएगा। डॉर्सल वाला बहुत हाई डिग्री ऑफ लोकलाइजेशन थी। ये आपके स्टिमुलस की इंटेंसिटी को बहुत अच्छा नहीं बता पाएगा, डॉर्सल वाले ने इंटेंसिटी बहुत अच्छी बताई थी। ये आपकी वाइब्रेशन वगैरह को, रेपिटेटिव सिग्नल को अच्छा आइडेंटिफाई नहीं कर पाता, डॉर्सल वाला अच्छा आइडेंटिफाई कर पाता है।
यार क्या मतलब यार, ये सारी बातें हम पहले भी डिफरेंसेस पढ़ चुके हैं, दोबारा डिफरेंसेस बता रहे हैं। गायटन को एक तो रिपीट करने की इतनी आदत है ना, मेरे ख्याल है ये कोई पक्का रिपीटर था, छः सात बार रिपीट किया था इसने एम डी कैट। खैर एनीवेज आगे आते हैं हमारे पास some special aspects of somatosensory function. यहाँ पे वो बात कर रहे हैं कि थैलेमस का भी सोमैटिक सेंसेशन में कुछ ना कुछ रोल होता है। बेसिकली अगर आप ऊपर वाले ऊपर वाले एरियाज़ को फारिग भी कर दो ना, रिमूव भी कर दो, तो भाई साहब थैलेमस काफ़ी कुछ आइडेंटिफाई कर लेता है, थैलेमस काफ़ी कुछ रिकग्नाइज कर लेता है। ऑल्दो ये एग्जैक्ट स्पेशल ओरिएंटेशन वगैरह तो रिकग्नाइज नहीं कर सकेगा, लेकिन मोटी मोटी कि पेन फील हो रही है या क्या फील हो रहा है, ये चीज़ें थैलेमस चेक कर लेता है। ऊपर वाला खोपड़ा अगर ना भी हुआ तो ये आइडेंटिफाई कर लेगा। ज़ाहिर बात है जितना अच्छा ऊपर वाला खोपड़ा हमारे अंदर है, सारे एनिमल्स वगैरह में तो नहीं होता ना, लेकिन मोटी मोटी चीज़ें पेन वगैरह तो एनिमल्स भी फील कर लेते हैं। तो उसका मतलब है थैलेमस की ये चीज़ें फंक्शन तो है ना ज़बरदस्त किस्म के। फिर आगे आते हैं आपके पास कॉर्टिकोफ्यूगल फाइबर्स। यार बड़े कमाल किस्म के फाइबर्स हैं ये। पता है क्या है ये सेंसरी सिग्नल्स को ना हम कंट्रोल कर रहे हैं। क्या कंट्रोल है ज़बरदस्त या यार। मैं होता बेसिकली ये है कि जब आपका ये एक सेंसेशन आई है, वो सेंसेशन होते हुए आपके ब्रेन में आ रही है और सेरिब्रल कॉर्टेक्स तक पहुंच रही है, तब ये सेंसेशन बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। अब सेरिब्रल कॉर्टेक्स से कुछ न्यूरॉन्स होते हैं, मैं यार बल्कि इस वाले पेज को ख़राब नहीं करना चाह रहा, चलो ये सेंसेशन आ रही है यहाँ से आपके पास करते करते ये ऊपर सेरिब्रल कॉर्टेक्स तक पहुँच गई। अब सेरिब्रल कॉर्टेक्स से ना कुछ ऐसे न्यूरॉन्स होते हैं जो कि वापस जाते हैं और इनहिबिट करते हैं इन सेंसरी फाइबर्स को। तो जब भी कोई सेंसेशन एक हद से ज़्यादा बढ़ती है ना, कोई पेन है और वो पेन बढ़ती जा रही है, अब जब वो हमारी बर्दाश्त से ऊपर चली जाएगी ना, या हम देखते हैं कि ये वाले न्यूरॉन्स उस पेन को बर्दाश्त ही नहीं कर पाते, तो हम इनहिबिट करना शुरू कर देते हैं कि बस ओए थोड़े एक्शन पोटेंशियल भेजो, बहुत हो गया मजाक, सही हमें पता चल गया पेन हो रही है यार, अब मजीद क्या मारोगे क्या, सही हो गई ना बात। तो हम फिर इसको इनहिबिट करना शुरू कर देते हैं। तो ये आपके पास इनहिबिटरी फाइबर्स होते हैं, ठीक है, जो वापस आके इसको इनहिबिट करते हैं और ये जो सेंसेशन आ रही हैं इन सेंसेशंस को कंट्रोल में रखते हैं। इनको हम कहते हैं कॉर्टिकोफ्यूगल फाइबर्स। सही होगी ना बात। तो ये बड़े ज़बरदस्त किस्म के होते हैं। उसके अलावा ये increase the degree of sharpness भी करते हैं, यानी कि एक मैसेज अगर एक न्यूरॉन लेके आ रहा है तो साइड वाले न्यूरॉन्स को इनहिबिट कर देंगे कि यार तुम लोग हैं मैसेज लेके आ रहे हो, जो लाना चाह रहा है उसी को लाने दो ना, ताकि मुझे एग्जैक्ट पता चले कि ये मैसेज कहाँ से आ रहा है। तो वाह जी वाह, इसने आपकी शार्पनेस को भी मेंटेन किया है, सेंसिटिविटी को भी इंक्रीज डिक्रीज कर दिया, क्योंकि इसको जब लगा कि बहुत ज़्यादा काम हो रहा है तो इसने सेंसिटिविटी को डिक्रीज कहा है, थोड़े से ढीठ हो जाओ, हर पेन को मेरे तक ना पहुँचाया करो, थोड़े से ज़रा लिहाज करो। ओके ओके बात। आखिर में कुछ हटाता है आपके पास सेगमेंटल फील्ड ऑफ सेंसेशन, आपकी बॉडी के पर्टिकुलर एरिया को पर्टिकुलर नर्व्स स्टिमुलस दे रही, मतलब इनर्वेट कर रही होती हैं, और उन एरियाज़ को हम कहते हैं डर्माटोम्स। ठीक है, एक नर्व जिस एरिया को इनर्वेट कर रही होती है वो पर्टिकुलर डर्माटोम कहलाता है। ये डर्माटोम हमने खैर ग्रॉस एनाटॉमी में बहुत सारे डिस्कस किए थे, तो इसको आप रीड करेंगे, इसमें कोई डिफिकल्टी नहीं है। डर्माटोम्स जो हैं ये बेसिकली आपको एम्ब्रियोलॉजिकल ओरिजिन के बारे में बता रहे होते हैं, क्योंकि ये नर्व्स जो हैं ये तो तब से चलती आ रही है ना ब्रो, आगे जाके तो फिर आपकी टांगें लंबी शंबी होती रही हैं, लेकिन फिर वही वाली नर्व खींच खींच के खींच खींच के यहाँ पे आएंगे ना, हमें पता चल जाता है कि इसका मतलब है एम्ब्रियोलॉजिकली ये चीज़ है वो यहाँ पे थी, ये चीज़ है वो यहाँ पे थी, इस तरह के तरीके पता चल जाती है। तो thank you very much. Dermatome के बारे में कोई आपसे पूछे तो आपने एम्ब्रियोलॉजिकल ओरिजिन का ज़रूर जिक्र कर देना है। और उसके अलावा वैसे हाँ बस ठीक है। Thank you very much. Video अच्छी लगी शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।